समान व असमान पद, मिथ्या धारणाएं। आज हम देखेंगे समान व असमान पदों से संबंधित मिथ्या धारणाएं, यानी misconceptions of like and unlike terms. हमने कुछ उदाहरणों के माध्यम से समान यानी लाइक टर्म्स व असमान पद यानी Unlike Terms के बारे में जाना। आइए अब देखें समान व असमान पद के सवालों को हल करने पर क्या गलतियां होती हैं। निम्नलिखित में समान पदों की पहचान करें। 20xy, 10y की घात 3, 20zx। कई बार यह समझ लिया जाता है कि यदि दो पदों के गुणांक कोएफिशिएंट समान हैं, तो वे पद भी समान होंगे, परंतु ऐसा नहीं है। यह एक मिथ्या धारणा है। वे पद जिनके चर समान हों, न कि उनके गुणांक समान पद कहलाते हैं। दिए गए पदों में 20xy और 20zx के गुणांक तो समान हैं, पर इनके चर अलग-अलग हैं, अतः ये असमान पद होंगे। अब अगर इन्हें ध्यानपूर्वक देखा जाए तो तीनों पदों के चर अलग-अलग हैं, इसीलिए ये सभी असमान पद हैं। आइए अब एक अन्य मिथ्या धारणा के बारे में जानें। निम्नलिखित में असमान पदों की पहचान करें। सात ए बी की घात दो सी, पंद्रह बी की घात दो ए सी, तीन सी ए बी की घात दो। दिए गए पदों में सात ए बी की घात दो सी के गुणनखंड सात ए बी बी सी हैं। पंद्रह बी की घात दो ए सी के गुणनखंड पंद्रह बी बी ए सी हैं और तीन सी ए बी की घात दो के गुणनखंड तीन सी ए बी बी हैं। यहाँ पर देखने योग्य बात यह है कि तीनों पदों के चर ए बी सी ही हैं, लेकिन इनका क्रम अलग-अलग है, अर्थात ये पदों में आगे पीछे लिखे हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि जिन पदों के चर समान होते हैं वे समान पद कहलाते हैं। यहाँ पर तीनों पदों के चर ए बी सी हैं, जो कि समान हैं, अतः ये सभी पद समान पद हैं। अक्सर बच्चे यह समझ लेते हैं कि समान पदों में चरों का क्रम भी समान होता है, जबकि ऐसा नहीं है। यदि दो पदों में चर तो समान है किंतु उनका क्रम समान नहीं है, तो भी वे समान पद ही कहलाएंगे।
आज हमने देखा समान व असमान पदों से संबंधित मिथ्या धारणाएं। आशा करते हैं कि इस वीडियो से आपकी कई मिथ्या धारणाएं दूर हुई होंगी और समान तथा असमान पदों की अच्छी समझ बन गई होगी। धन्यवाद।